9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
इस काउंटडाउन के खत्म होते ही ब्रिटेन यूरोपीय संघ से बाहर हो गया। 4 साल तक चली लंबी खींचतान और उठापटक के बाद आखिरकार ब्रिटेन यूरोपीयन यूनियन से अलग हो ही गया। 31 जनवरी को ब्रिटेन की घड़ी में रात के 12 बजते ही लंदन में प्रधानमंत्री आवास जगमगा उठा और लोग जश्न मनाने लगे। पीएम आवास पर प्रोजेक्टर के जरिए एक घड़ी दिखाई गई। घड़ी में रात के 12 बजते ही ब्रिटेन यूरोपीय संघ से अलग हो गया। इसके साथ ही EU और ब्रिटेन के बीच 47 साल पुराने रिश्ते का भी अंत हो गया। लंदन में जैसे ही ब्रिटेन के यूरोपीयन यूनियन से अलग होने का ऐलान हुआ, उधर बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में यूरोपीय संघ के संस्थानों से ब्रिटेन का झंडा हटा दिया गया। इस ऐतिहासिक मौके पर लंदन में जहां Brexit के समर्थकों ने बड़ी संख्या में संसद के पास जमा होकर इसका स्वागत किया, वहीं स्कॉटलैंड में इसके विरोध में कैंडल मार्च निकाला गया। स्कॉटलैंड के मतदाताओं ने यूरोपीय संघ में बने रहने के लिए मतदान किया था, लेकिन पूरे देश की राय इससे अलग आई। ब्रिटेन के मतदाताओं ने 3.5 साल पहले यूरोपीय संघ से अलग होने के पक्ष में मतदान किया था, जिसे Brexit कहा गया था। 23 जून 2016 को हुए जनमत संग्रह में 52% मतदाताओं ने Brexit का समर्थन किया था, जबकि 48% लोगों ने इसका विरोध किया था। 2016 में Brexit पर हुए जनमत संग्रह के बाद ब्रिटेन के यूरोपीय संघ से अलग होने की प्रक्रिया शुरू हुई, लेकिन इसमें काफी अड़चनें आई और तब से ब्रिटेन में 2 बार प्रधानमंत्री भी बदले। Brexit पर आए फैसले के तुरंत बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री डेविड कैमरन ने प्रधानमंत्री का पद छोड़ दिया था। इसके बाद थेरेसा मे ब्रिटेन की प्रधानमंत्री बनी, जिनका मुख्य काम Brexit को लागू करवाना था। हालांकि Brexit की शर्तों पर संसद में समर्थन हासिल न हो पाने के बाद थेरेसा मे को भी इस्तीफा देना पड़ा और फिर ये जिम्मेदारी मौजूदा प्रधानमंत्री Boris Johnson के पास आई।